Hello student, welcome once again. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग सेवन सी का जो लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर इसे करने जा रहे हैं। और इस चैप्टर का जो हमारा सेवन चैप्टर चल रहा था उसका मैंने लगभग हर क्वेश्चन का आंसर बता दिया आपको, एक एक क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन करा दिया है। तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, All Videos of Chapter 7 के नाम से एक लिंक दिया हुआ होगा, उसमें क्लिक करना तो सेवन ए से लेकर के सेवन सी तक जितने भी क्वेश्चन है सभी की वीडियोस आपको मिल जाएंगे, आप अपना डाउट क्लियर कर लेना, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और इस वाले वीडियो में ये जो ट्वेंटी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है इसे सॉल्व करना सीखते हैं। यहाँ पर बोला क्या जा रहा कि two lines are respectively perpendicular to two parallel lines, यानी कि दो पैरेलल लाइन जा रही थी तो दो लाइन उनके ऊपर आकर के क्या बना लेती है, परपेंडिकुलर हो जाती हैं, ठीक। तो हमको क्या शो करना है कि that they are parallel to each other, यानी कि ये जो परपेंडिकुलर लाइन है ना, ये भी क्या है, एक दूसरे के ऊपर क्या है आपस में मतलब पैरेलल है। यानी दो पैरेलल लाइन के ऊपर अगर ये परपेंडिकुलर पड़ा तो ये दोनों परपेंडिकुलर भी क्या होंगे, आपस में पैरेलल होंगे, ये प्रूव करना है। आइए मैं आपको इसको डायग्राम के थ्रू कॉपी में समझाता हूँ कैसे आप इसे प्रूव करोगे। तो देखो इसका जो डायग्राम है कुछ इस तरीके से बनेगा। जैसे मान लेते हैं टू लाइन हमारे पैरेलल जा रहे थे पी और क्यू, अब ऊपर से दो परपेंडिकुलर उसके ऊपर आ गए। परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है, जो 90 डिग्री का एंगल बना करके एकदम सीधा पड़ता है ना, उसको ही परपेंडिकुलर लाइन बोला जाता है। तो मान लेते हैं ये जो एम वाला लाइन था वो आ गया इसके ऊपर और एन वाला जो लाइन था वो आ गया क्यू के ऊपर, ठीक है। बाकी मैंने नीचे बढ़ा दिया है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एम और एन क्या हो गया, उसके ऊपर परपेंडिकुलर हो गए और हमको इन दोनों को ही आपस में पैरेलल प्रूव करना है, यही हमसे क्वेश्चन में बोला गया था। तो इसी चीज़ को आपको दोबारा लिख लेना है कि मान लेते हैं, क्योंकि देखो डायग्राम तो दिया नहीं हुआ था, ये डायग्राम तो हमने बनाया है। तो लेट टू लाइन एम और एन, ठीक है, ये हमारे दो लाइन एम और एन है, वो क्या है, परपेंडिकुलर है through two parallel lines P और क्यू, यानी पी और क्यू दो पैरेलल लाइन के ऊपर ये एम और एन क्या आपस में परपेंडिकुलर है। तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर जो एंगल बनेगा ये भी 90 डिग्री का बनेगा, क्योंकि हम जानते हैं परपेंडिकुलर का मतलब ही होता है 90 डिग्री। इसको आप नाम दे दो एंगल नंबर वन। उसी तरीके से यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, यहाँ पर एंगल बन रहा है और यहाँ पर एंगल बन रहा है, ये हमारे पास टोटल यहाँ पर फोर एंगल आपको इसके में, बाहर तो बन ही रहा है, लेकिन आप केवल क्या करो, इसके में जो अंदर अंदर में जो बन रहा है ना उसको ले लो। जैसे यहाँ पर हमारा एंगल नंबर टू ले लो, इसको एंगल नंबर थ्री ले लो, इसको एंगल नंबर फोर ले लो, इस तरीके से। अब अगर हम लोग ये दोनों में से किसी भी एंगल को आपस में इक्वल प्रूव कर दिए कि जो हमारा वन है और मान लो फोर है, ये दोनों अगर आपस में इक्वल हो गया, इसका मतलब कि करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, और अगर करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है तो लाइन जो होंगे वो पैरेलल होंगे, क्योंकि हमने पैरेलल लाइन का जो नियम आपको बताया था इंट्रो वाले वीडियो में, क्या बताया था कि जब कभी भी दो लाइन पैरेलल होते हैं और उनमें कोई भी ट्रांसवर्सल कट करता है तो वहाँ पर जो हमारे एंगल होते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, जैसे ये और ये करस्पॉन्डिंग है, ये और ये करस्पॉन्डिंग है, उसी तरीके से यहाँ पर और यहाँ पर जो एंगल बनेगा ना वो भी करस्पॉन्डिंग कहलाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऊपर में और यहाँ पर जो ऊपर में बनेगा वो भी क्या कहलाएगा, करस्पॉन्डिंग कहलाएगा। तो करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में अगर इक्वल है तो जो लाइन होंगे वो आपस में क्या होंगे, पैरेलल होंगे, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर आप इसको प्रूव करने के लिए कि इक्वल है वो कैसे करोगे वो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर पहले तो आप लिखो कि हमारा जो एम है वो क्या है, परपेंडिकुलर है पी पे। यहाँ पर लिखो आप since एम जो है वो परपेंडिकुलर है पी पे। परपेंडिकुलर का साइन ऐसे लगाया जाता है, बार बार लिखना मत परपेंडिकुलर, बस एक बार साइन लगा देना। तो एम जो है वो परपेंडिकुलर है पी पर, इसलिए जो हमारा एंगल नंबर वन बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा। जाहिर सी बात है कि अगर परपेंडिकुलर है तो 90 डिग्री का ही एंगल बनाएगा। सेम टू सेम उसी तरीके से ये जो हमारा एन है वो क्यू पर परपेंडिकुलर है, यहाँ पर लिखोगे ऑल्सो ऑल्सो एन जो है वो परपेंडिकुलर है क्यू पे। इसका मतलब ये जो एंगल नंबर हमारा टू भी बना हुआ है, सॉरी एंगल टू बोल रहा हूँ, एंगल नंबर थ्री जो हमारा बना है यहाँ पर ये वाला एंगल, ये भी क्या होगा हमारा 90 डिग्री का बन जाएगा। क्लियर है ये चीज़? तो इसको भी आप यहाँ पर लिख लो कि एंगल नंबर जो थ्री है भैया वो भी कितने डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का हो गया। लेकिन अब हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों के आपस में बीच में रिलेशन निकालते हैं, कोई भी दोस्ती यारी जोड़ते हैं, क्योंकि हम जानते हैं दूर दूर में है तो इसका सहारा लेना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको कई सारे क्वेश्चन में ही बताया था, ट्वेंटी वन नंबर में ही बताया था कि जब एंगल दूर दूर में हो जाए और उनको आपस में अपने को को रिलेट करना रहे तो बीच का किसी का भी एक सहारा ले लो। जैसे कि आपका दोस्त अगर यहाँ है और आप यहाँ ऑस्ट्रेलिया में हो तो सहारा लेते हो ना व्हाट्सअप का, तो कॉल का, तो फेसबुक का, ताकि एक दूसरे से बात कर सको। तो बस वही चीज़ है कि हम यहाँ पर इस टू का सहारा ले लेंगे, क्योंकि टू देखो इसके साथ भी जुड़ा हुआ है और टू इधर इसके साथ भी जुड़ा हुआ है। तो अब कैसे हम लोग जोड़ेंगे वो समझो आप। यहाँ पर इसमें आप लिखोगे कि ये जो हमारे दो लाइन है पी और क्यू, ठीक है, ये वाला जो हमारा लाइन है आपस में पैरेलल है और ये जो एम है वो क्या है, ट्रांसवर्सल है। इसका मतलब वन और टू क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि दोनों आपस में क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है। तो इसमें आप लिखोगे कि P and Q are parallel, ठीक है, पैरेलल को मैं पी लिख देता हूँ केवल, तो पी और क्यू पैरेलल है एंड हमारा जो एम है वो क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो एम इज ट्रांसवर्सल, ट्रांसवर्सल, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अब क्या कर दिया कि पी और क्यू पैरेलल थे, एम ट्रांसवर्सल था, इसलिए जो हमारा एंगल नंबर वन है वो इक्वल हो जाएगा एंगल नंबर टू के। और क्यों इक्वल हो जाएगा, क्योंकि दोनों आपस में करस्पॉन्डिंग एंगल है। हम जानते ही हैं कि अगर दो लाइन पैरेलल हो, ट्रांसवर्सल कट करे, तो जो करस्पॉन्डिंग एंगल होता है वो इक्वल होता है। और वन का भी वैल्यू कितना है हमारे पास, नाइन्टी डिग्री है, इसका मतलब टू का भी जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। और साइड में आपको लिख देना है कि इक्वल क्यों है भैया, तो ये दोनों के आपस में करस्पॉन्डिंग एंगल से इसीलिए इक्वल है। यहाँ पर लिख दो आप करस्पॉन्डिंग एंगल्स। इतना क्लियर हो गया, वन और टू आपस में इक्वल हो गए। अब देखो हमको क्या पता था कि अगर वन नाइन्टी डिग्री है और थ्री भी नाइन्टी डिग्री है, तो अगर आप इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लो, और ये जो हमने अभी निकाला इसको इक्वेशन नंबर थ्री मान लो, तो यहाँ से हमारा थ्री और यानी कि वन और ये जो हमारा थ्री है ये भी क्या हो जाएगा आपस में इक्वल हो जाएगा, क्योंकि टू और थ्री भी आपस में इक्वल है। तो इसको आप इस तरीके से लिखोगे कि from equation number one two and three, यानी तीनों जो इक्वेशन है उसमें से हम लोग क्या करते हैं, वन के तीनों का देखो वन का, थ्री का और टू का, सभी का वैल्यू जो है हमको 90 डिग्री मिल गया। हमको प्रूव क्या करना था कि एम और एन पैरेलल हैं, तो बस इन दोनों को आपस में इक्वल प्रूव कर दो कि यहाँ पर जो करस्पॉन्डिंग एंगल बना और ये वाले, ये दोनों जो करस्पॉन्डिंग एंगल अगर आपस में इक्वल हैं तो दोनों पैरेलल हो जाएंगे। तो बस यहाँ पर वन के जगह पर आप क्या कर दो, एंगल नंबर थ्री कर दो, क्योंकि एंगल थ्री और एंगल वन दोनों का वैल्यू नाइन्टी डिग्री है, तो वन के जगह पर थ्री कर देंगे इक्वल टू एंगल टू, यानी थ्री और टू आपस में इक्वल है, इसलिए जो हमारा एम होगा वो पैरेलल हो जाएगा एम के। और बस यही आपको यहाँ पर प्रूव करना था कि अगर टू और थ्री आपस में इक्वल हो गए तो एम और एन भी जो होंगे आपस में, जो परपेंडिकुलर का काम किए थे पहले, वो दोनों भी क्या होंगे, आपस में पैरेलल होंगे। तो ऐसे आपको क्वेश्चन नंबर 24 को सॉल्व करना था। आई होप आपको ये भी एकदम अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ भी डाउट हो तो आप मुझसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूछ सकते हो, और कमेंट सॉरी डिस्क्रिप्शन में तो मैं आपको लिंक दिया हूँ, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना कि जो भी हमारा एंगल वाला क्वेश्चन है, चाहे वो वन से लेकर के ट्वेंटी फोर तक के कोई भी क्वेश्चन हो, उसको सॉल्व करने के कई सारे मेथड हैं, क्योंकि जो हमारे अल्टरनेट इंटीरियर होते हैं, करस्पॉन्डिंग होते हैं और कंजिक्यूटिव होते हैं, लीनियर पेयर होता है हमारा, फिर वर्टिकली अपोजिट होते हैं। तो कहीं पर भी एंगल को फाइंड करना रहे अगर ना, तो मैंने आपको बताया है हर वीडियो में लगभग कि हमारा वहाँ पर केवल एक ही मेथड नहीं है, आप वहाँ पर कई मेथड लगा सकते हो। जैसे कि अगर आप यहाँ पर वन और फोर को भी आपस में इक्वल प्रूव कर दोगे तो भी एन और एम आपस में क्या हो जाएंगे, पैरेलल प्रूफ हो जाएंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर जो हमारा एंगल बन रहा है और यहाँ पर जो एंगल बन रहा है उसको भी अल्टरनेट जो इंटीरियर एंगल जिसको हम बोलते हैं, ये सॉरी यहाँ पर बोल रहा हूँ, यहाँ पर जो बनेगा, तो ये और ये भी अगर आप आपस में इक्वल प्रूव कर दो तो अल्टरनेट इंटीरियर अगर आपस में इक्वल है तो भी एम और एन आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो हमने केवल क्या किया है, बहुत सारे मेथड का केवल एक मेथड आपको समझाया है। अगर आप अपने से अगर मैथ में मतलब स्ट्रांग बनना चाहते हो ना, तो इसमें आप कुछ भी नया मेथड और अप्लाई करके एक बार प्रूव करने की कोशिश कर सकते हो। बाकी ये भी आप सीख जाओ तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये भी इतना आसान नहीं है, तो आप इसको भी सीख सकते हो, प्रैक्टिस करो, सब आपसे बनेगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है ना अगले चैप्टर के, उनको भी मैं आपको इसी तरीके से एकदम सिंपल मेथड में सॉल्व करना सिखा दूंगा। Thank you for watching.